आज हम कर रहे हैं JavaScript Revision. ठीक, तो सबसे पहले हमने क्या पढ़ा था, कंसोल लॉग। इससे क्या होता है, जो भी चीज़ इसके अंदर हम पास करते हैं वो चीज़ हमारे कंसोल में आ जाती है। ठीक है, ठीक, तो अब मूव करते हैं वेरिएबल। सही है, तो अब हम variables पढ़ने वाले हैं। तो variables क्या होते हैं, ऐसे कंटेनर्स जो कुछ स्टोर कर सकें। जैसे हमारे घर में अचार का डब्बा होता है तो उसमें क्या होता है, अचार होता है, दाल का डब्बे में दाल होती है, तो वो डब्बा जो है वो वेरिएबल होगा और जिस चीज़ को वो स्टोर करेगा उसकी क्या हो जाएगी, वैल्यू। तो तीन तरीके से हम variables को डिक्लेयर और यूज़ कर सकते हैं। पहला कौन सा है, लेट कीवर्ड के जैसे। जैसे मैंने यहाँ पे किया let name equal to Vaibhav, तो इसमें क्या होता है, मैं इस नेम को वापस से अपडेट भी कर सकता हूँ। जैसे अगर मैं यहाँ पे नेम कर दूँ update, name equal to Vaibhav कर देता हूँ जैसे मैं, तो ये भी पॉसिबल है। ठीक है, एंड अगर मैं यहाँ पे कंसोल लॉग करूँगा तो यहाँ पे देखो वैभव आ जाएगा, और अगर मैं यूँ कर दूँगा तो वेब आएगा। ठीक है, तो ये हमारा लेट होता है। दूसरा तरीका कौन सा होता है, const. इसमें जो variables हम यूज़ करेंगे वो एक ही बार जब हम उसको डिक्लेयर कर रहे हैं तभी हम उसको वैल्यू देंगे और उसके बाद में कभी भी हम उसको अपडेट नहीं कर सकते। ठीक, तो इस चीज़ को हम कब यूज़ करते हैं, जब जैसे कोई हमने कीवर्ड हो गया या कोई मैथ की मैथमेटिकल वैल्यू हो गई, जैसे पाई की वैल्यू, या फिर हमारा कोई API की हो गई, तो उन चीज़ों को हम नहीं चाहते कि कोई भी बदल पाए या बदलने की कोशिश भी करे तो उसको एरर आ जाए। ठीक है, तो उस चीज़ के लिए हम const का यूज़ करते हैं। और I prefer using this more because आपको अगर पता है कि ये वाला वेरिएबल मैं कभी बाद में नहीं बदलने वाला, तो उसको आप const से यूज़ करो, जिससे क्या सेफ्टी रहती है कि आप कोड में कुछ ज़्यादा गलती नहीं करेंगे। ठीक, फिर तीसरा तरीका कौन सा है, वेर कीवर्ड से। तो इसमें क्या होता है, वेर कीवर्ड से जो हम डिक्लेयर करते हैं ये बहुत ऊपर वाले लेट जैसा ही है, बस डिफरेंस इतना है कि जो आपने वेरिएबल वेर कीवर्ड के साथ किया है डिक्लेयर, उसको आप ग्लोबल स्कोप में यूज़ कर सकते हैं। जैसे अगर मैं इसका एग्जांपल लूँ तो ये एक स्कोप हो गया, ठीक है, कर्ली ब्रेस के अंदर। और अगर मैं रखता हूँ लेट नेम इक्वल टू, या नेम की जगह मैं रखता हूँ पाई इक्वल टू 3.14, ठीक। और अगर मैं इसको यहाँ पे करूँगा console.log पाई, देख सकते हो यहाँ पे वैल्यू कहाँ पे आएगी सिस्टम में, ओ अच्छा शिट, देखो अभी ये 3.1 आ रही है, लेकिन अगर मैंने इसको बाहर कर दिया तो ये पाई is not defined कह रहा है। वहीं अगर मैंने इसको वेर कीवर्ड से किया होता, ठीक, तो देखो अभी वापस से 3.14 आया, यानी कि एक ग्लोबल वेरिएबल डिक्लेयर कर देता है, यानी आप उसको कहीं पे भी एक्सेस कर सकते हो। तो इसलिए इसको अवॉइड करना चाहिए यूज़ करना, ठीक है। क्यों? क्योंकि अगर मान लीजिए आपने कई बार क्या होता है, हम एक छोटे पीस के लिए एक वेरिएबल को डिक्लेयर कर देते हैं और वापस से उसी वेरिएबल के नेम का यूज़ हम दूसरे किसी फंक्शन में कर लेते हैं, ऐसा कई बार हो जाता है, जैसे लेंथ नाम का हो गया हमारा वेरिएबल, तो इसको हम कई जगह पे यूज़ कर सकते हैं। तो ये प्रॉब्लम ना आए इसलिए हम कोशिश करते हैं कि लेट का यूज़ करें, जिससे वो अपने स्कोप में ही रहे। ठीक, तो आपको बस इतना ध्यान रखना है कि वेयर का यूज़ नहीं करना बेसिकली। ठीक, तो मैं इसको ये कर देता हूँ। तो मूव करते हैं अब अगले टॉपिक की तरफ, जो है Operators. Operators क्या करते हैं, जो कि कुछ भी चेंज करते हैं हमारे ऑपरेंड्स पे, और ऑपरेंड्स क्या होते हैं, जिन पर ऑपरेशन किया जाता है वो ऑपरेंड्स, और जो ऑपरेशन किया जाता है वो ऑपरेटर की मदद से किया जाता है, राइट। अब जैसे हम arithmetic ऑपरेशंस करते हैं तो कौन सा हो गया, addition हो गया, subtraction हो गया, multiplication, division. ये होता है हमारा मॉड्यूलो। ये क्या रिटर्न करता है, जो भी हमारा रिमाइंडर बचेगा आफ्टर division, यानी 5 डिवाइड बाई 2 करेंगे तो जो रिमाइंडर बचेगा वो मॉड्यूलो में आ जाएगा। ठीक, इसकी वैल्यू यहाँ पे हमारी आ रही है 1। उसके बाद ये वाला कौन सा होता है, एक्सपोनेंशियल, यानी कि 5 का स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पे, तो ये 25 आ जाएगा। ठीक, तो I hope इतने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। उसके बाद देखते हैं हम, एक होता है हमारा increment, pre increment, post increment और डिक्रीमेंट, पोस्ट डिक्रीमेंट। तो क्या होता है, जैसे हमारा एक वेरिएबल है काउंट, जिसका वैल्यू हमने 3 इनिशियलाइज किया और हमने किया console log count plus plus, तो इससे क्या होगा, वैल्यू तो प्रिंट 3 ही होगी। यहाँ पे देख सकते हो वैल्यू 3 ही प्रिंट हुई है, पर मैं इसको भी जूम करके देखता हूँ, पर ये वैल्यू यहाँ पे भी 3 प्रिंट हुई है, लेकिन वो प्रिंट होते ही बढ़ गई है, यानी कि प्रिंट हो गया 3 और उसकी वैल्यू जस्ट आफ्टर क्या हो गई, 4 हो गई। फिर दूसरा तरीका क्या है कि मैंने यहाँ पे प्लस प्लस काउंट लिख लिया, तो इसमें क्या होगा, पहले प्लस होगा फिर प्रिंट होगा। जैसे अभी यहाँ पे यहाँ तक आ गया था हमारा कर्सर, यहाँ पे था तो 4 थी वैल्यू, लेकिन जैसे ही प्लस प्लस पे आएगा तो अब वैल्यू 5 हो जाएगी और फिर प्रिंट होगी। तो यहाँ पे देखो एक बार 5 प्रिंट हुआ है, यहाँ पे मैं दिखाऊँ तो। ठीक, अब बात आती है माइनस माइनस भी उसी तरीके से काम करता है कि जैसे प्रिंट होगा तो प्रिंट यहाँ पे पहले क्या होगा, मतलब माइनस माइनस काउंट किया तो क्या होगा, पहले वैल्यू डिक्रीज हो जाएगी, तो 5 से हो जाएगी 4 और फिर प्रिंट होगी, तो यहाँ पे 4 प्रिंट हो गया। लेकिन अगर काउंट माइनस माइनस करता तो पहले जो ओरिजिनल वैल्यू वो प्रिंट होगी, उसके बाद उसका डिक्रीमेंट होगा। तो I hope इस वाले पार्ट में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, एक बार कंफर्म कर दो। अब आते हैं हम असाइनमेंट ऑपरेटर। तो असाइनमेंट ऑपरेटर जैसे हमारा हो गया इक्वल टू, जो कि हम अभी तक यूज़ कर रहे थे हमारे वेरिएबल में कुछ भी स्टोर कराने के लिए। ठीक, उसके बाद हमारा आता है प्लस इक्वल टू। तो ये एक इस तरीके से आप समझ सकते हो, it is analogous to, ऐसा लिख दूँ count equal to count plus 2। तो इस चीज़ को मैं शॉर्ट में इस तरीके से लिख सकता हूँ कि काउंट प्लस इक्वल टू 2, यानी काउंट को बढ़ा दो 2 से, यहाँ पे उस तरीके से काउंट को घटा दो 3 से।
काउंट में मल्टीप्लाई कर दो उसका ही, मतलब काउंट को 4 गुना कर दो, ठीक है। और यहाँ पे है कि काउंट को हिस्सों में बांट दो, कितने हिस्सों में, 2 हिस्सों में, तो क्या वैल्यू आ जाएगी, जैसे 24 यहाँ तक वैल्यू हो गई थी उसकी, तो काउंट डिवाइड इक्वल टू 2 किया तो काउंट को ही डिवाइड कर दिया और उसकी वैल्यू वापस से काउंट में स्टोर करा दी, तो यानी काउंट को आधा कर दिया, 12 हो गया। फिर उसी तरीके से मॉड्यूलो 5, तो ये क्या करेगा, मॉड्यूलो 5 करने पे, काउंट में मॉड्यूलो 5 करने पे जो रिजल्ट आएगा उसको काउंट में स्टोर करा देगा। और उसी तरीके से ये अपना एक्सपोनेंशियल इक्वल टू, तो ये क्या करेगा, उसको एक्सपोनेंशियल करेगा। जैसे यहाँ पे वैल्यू 2 थी तो 2 का पहले क्यूब करेगा 8 और उसको स्टोर करा देगा हमारे काउंट में। तो हमारे देखो यहाँ पे ये मैंने जितनी वैल्यूज थी रख सकती हूँ। तो इसमें किसी को प्रॉब्लम असाइनमेंट ऑपरेटर में? ठीक। अब आते हैं हमारे कंपैरिजन ऑपरेटर्स पे, ठीक। तो कंपैरिजन ऑपरेटर क्या होते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे किया काउंट की वैल्यू यहाँ पे हमारे पास 8 हो गई थी, ठीक। तो यहाँ पे दो तरीके से हम कंपेयर करते हैं, double equal to and triple equal. तो हम देखेंगे काउंट की वैल्यू हमारी न्यूमेरिकल 8 थी, यानी एक नंबर था 8, और जब मैंने उसको कंपेयर किया एक कैरेक्टर 8, यानी हम कह सकते हैं स्ट्रिंग 8 थी मेरे पास, तो जब मैंने कंपेयर किया तो वो कंपेरिजन मेरे पास ट्रू आ गया, राइट। पर ऐसा होना नहीं चाहिए था, ठीक। क्या हुआ, अच्छा मैंने इनको यहाँ पे कंसोल लॉग नहीं किया इसलिए नहीं आ रहे हैं। तो जैसे अगर मैं इसको कंसोल लॉग कराऊँ तो ये हमारा क्या प्रिंट करेगा, तो देखो ये ट्रू दे रहा है, लेकिन अगर यहाँ पे मैंने डबल इक्वल टू कर दिया तो ये फॉल्स देने लग जाएगा। तो डबल इक्वल टू क्या करता है, जस्ट वैल्यू को कंपेयर करता है कि ये भी 8 था और इसको क्या किया इसने 8 को कन्वर्ट कर दिया, इस वाले 8 को कन्वर्ट कर दिया इंटीजर में और फिर चेक कर दिया, ठीक। पर ट्रिपल इक्वल टू क्या करता है, वैल्यू भी चेक करेगा एंड उसका टाइप भी चेक करेगा कि क्या ये दोनों नंबर हैं, ठीक। यानी ये कोई कन्वर्जन नहीं करेगा इस साइड में कि मैं इसको कन्वर्ट कर देता हूँ, तो ऐसा कुछ नहीं करेगा, ये जस्ट परफेक्टली बताएगा कि क्या ये बराबर हैं या नहीं। तो इसलिए इस वाले को यूज़ करो, ठीक है, और दूसरे वाले को मत करो, मतलब इसी को ही यूज़ करना है अगर तुमको परफेक्ट तरीके से रिजल्ट चाहिए तो। उसके बाद अपने ये हैं सिंपल, जो कि greater than equal to, greater than equal to, हाँ ठीक है, मतलब greater than equal to, less than equal to और ग्रेटर देन और लेस देन, ठीक। उसके बाद ये हो गया अपना not equal to, और इन दोनों में भी वही अंतर है जो उसमें था कि ये सिर्फ वैल्यू को कंपेयर करेगा और ये वाला हमारे टाइप को भी कंपेयर करेगा, ठीक है। तो इस वाले को ही प्रेफर करना है अगर not equal to भी चाहिए तो। तो अब आते हैं लॉजिकल ऑपरेटर्स पे, ठीक। तो अपने लॉजिकल कौन से होते हैं, एंड ऑपरेटर। तो ये ट्रू कब रिटर्न करता है, जब दोनों कंडीशंस ट्रू हों, ठीक। तो हमारे नेम की वैल्यू ये थी वेब, अगर ये होता तो ट्रू आता है, ठीक है, यहाँ पे देखना ट्रू आया, लेकिन अगर मैंने इसको स्मॉल कर दिया तो ये फॉल्स हो गया, ठीक। तो हमको क्या करना है, इस तरीके से करना है, अगर दोनों कंडीशन ट्रू होगी तो ही ट्रू आएगा। पर अगर हमने और ऑपरेटर का यूज़ कर लिया तो एक भी कंडीशन इनमें से अगर ट्रू हो जाती है तो हमारा क्या आ जाएगा, ट्रू आ जाएगा। और एक हमारा होता है not operator, ये एक यूनरी ऑपरेटर होता है, यानी कि सिंगल ऑपरेंट पे काम करता है। तो हमने अब इसको दिया is dark, is dark हमने डिफाइन किया था यहाँ पे ट्रू, ठीक। तो जब इसको हमने ट्रू डिफाइन किया तो उसका ट्रू का नॉट क्या हो जाएगा, फॉल्स, तो इसका रिजल्ट आ जाएगा फॉल्स, जो कि यहाँ पे आ भी रहा है, ठीक। अब बात करते हैं डेटा टाइप्स की। तो अभी तक ऑपरेटर्स में कोई प्रॉब्लम? ठीक। तो अब हम बात करते हैं प्रिमिटिव डेटा टाइप्स की, ठीक। प्रिमिटिव मतलब बिल्कुल ही बेसिक, जो किसी और चीज़ से नहीं बने, ठीक। तो उसमें पहला हमारा डेटा टाइप आता है नंबर। तो ये सिंपली किसी भी डेसिमल नंबर्स को या फिर इंटीजर नंबर्स को स्टोर करता है, मतलब उस डेटा टाइप को हम कहते हैं नंबर, ठीक। उसके बाद हमारा आता है नल। अब नल क्या शो करता है कि यहाँ पर कोई वैल्यू एग्जिस्ट नहीं करती, यानी कि खाली है ये, ठीक। इसके बाद आता है अनडिफाइंड। ये क्या शो करता है कि यहाँ कोई वैल्यू अभी तक डाली ही नहीं गई है, ये अभी तक डिफाइन ही नहीं किया गया है। तो नल और डिफाइंड में क्या अंतर है, इसको थोड़ा हम आगे और देखेंगे क्योंकि ये थोड़ा कंफ्यूजिंग है। तो मूव करते हैं स्ट्रिंग में। तो जब भी हम कैरेक्टर्स की बात करते हैं या कोई भी सेंटेंस या वर्ड हमको चाहिए होता है तो उसके लिए हम कौन सा डेटा टाइप यूज़ करते हैं, स्ट्रिंग। और इसको हम तीन तरीके से यूज़ कर सकते हैं, सिंगल कोट के साथ या डबल कोट के साथ, या फिर स्ट्रिंग लिटरली जो आपके एस्केप के नीचे एक बटन होता है इसको हम कहते हैं टिल्डन या बैकटिक, तो इसके साथ हम इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अगला हमारा डेटा टाइप है बुलियन। बुलियन क्या होता है, जो ट्रू और फॉल्स जैसी वैल्यू को होल्ड करता है, यानी कोई वैल्यू ट्रू है या फॉल्स है उस चीज़ को ये रखता है। अब आता है बिग इंट। तो ये क्या करता है, बहुत ही जो लार्ज इंटीजर्स होते हैं, I repeat integers होते हैं, ये उनको स्टोर करता है। और इसका सिंबल होता है कि इसके पीछे एन होता है, ठीक है, एन जो लेटर है वो इसमें रहता है, ठीक। पर इसमें हम कोई भी ऑपरेशंस नहीं रख सकते, मतलब ऑपरेशंस नहीं कर सकते, बस हम इसको एज अ वैल्यू स्टोर कर सकते हैं, ठीक। उसके बाद हमारा आता है एक सिंबल। अब ये सिंबल उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, बट तब भी मैं बता देता हूँ कि सिंबल क्या होता है। जैसे भी मान लो हमारा एक ऑब्जेक्ट है, अभी हमने ऑब्जेक्ट बताया नहीं है क्या है, लेकिन ये समझ लो ये की वैल्यू पेयर्स स्टोर करता है। जैसे मैं इसमें डाल देता हूँ नेम वैभव, इस तरीके से, ठीक है। तो ये हमारा ऑब्जेक्ट बन गया। और ये मान लेते हैं UID भी डाल देता हूँ मैं इसमें, ठीक, 21 या 10561 डाल देता हूँ, ठीक। तो ये अपना ऑब्जेक्ट बन गया। अगर मैं कंसोल लॉग कराऊँ ऑब्जेक्ट को तो देखो अपना यहाँ पे आ रहा है नेम और UID। पर अगर मैं यहाँ पे एक सिंबल क्रिएट करता हूँ, जैसे मैंने एक सिंबल क्रिएट किया मान लेते हैं मैं किया we symbol, ठीक है, और मैंने इसको किया सिंबल इस तरीके से, ठीक। अब मैं यहाँ पे कुछ डिस्क्रिप्शन दे भी सकता हूँ चाहूँ तो, मैंने कि यहाँ पे मैं एक स्ट्रिंग में कुछ लिख सकता हूँ, तो वेब लिख सकता हूँ, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, ये मैंने एक सिंबल बना लिया वी का, और मैं क्या करूँगा, ऑब्जेक्ट ऑफ we की वैल्यू रख दूंगा। मान लो मैं रख दूंगा Vaibhav is a good boy, ठीक। तो अब देख रहे हो अभी भी यहाँ पे हमारे वो वैल्यू आई नहीं है, ठीक है, यानी कि वो एग्जिस्ट करती है पर आई नहीं है। जैसे अगर मैं यहाँ पे प्रिंट कराऊँ, ठीक है, तो देख रहे हो यहाँ पे उसको मैं यूज़ कर पा रहा हूँ, Vaibhav is a good boy आ रही है प्रिंट होके, लेकिन जब मैं ऑब्जेक्ट को प्रिंट कर रहा हूँ तो वो नहीं आ रही है। तो ये क्या होता है, it creates a unique identifier, ठीक। और ये किसी भी प्रिंटिंग स्टेटमेंट में या फिर फॉर इन लूप या लूप हम कोई लगाएंगे तो प्रिंट नहीं होता है, ठीक। जैसे अगर मैं इसमें एक फॉर इन लूप लगाता हूँ तो क्या करता है, इंडेक्स के ऊपर ऑपरेट करता है। तो मैं अगर लगाता हूँ for let item in object console.log item, देखो इससे मेरा नेम आया, UID भी आया, लेकिन ये वी कहीं सिंबल आया या ये कहीं वेब आया नहीं आया। तो सिंबल क्या करता है, एक तरीके से समझ लो एक हिडन ऑब्जेक्ट, मतलब ऑब्जेक्ट में आपको एक हिडन डेटा सेव करना है तो आप सिंबल का यूज़ कर सकते हो। अगर मैं किसी दूसरे सिंबल को भी इसी से इनिशियलाइज कर देता हूँ, ठीक है, जैसे अब मैंने मान लो यहाँ पे ऑब्जेक्ट ऑफ we print किया, ठीक, तो अभी तो रुक जाओ, मैंने उसको हटा ही दिया, ऊपर मैं डालता हूँ यहाँ पे object of v to Vaibhav is a good boy, right. तो अब देखो यहाँ पे ये प्रिंट हो रहा है, ठीक। लेकिन अगर मैंने अब देखो सिंबल्स के अंदर डिस्क्रिप्शन तो सेम था, तो इनकी वैल्यू अगर मैं ऑब्जेक्ट ऑफ पी भी प्रिंट करूँ तो सेम आनी चाहिए ना, लेकिन ये अनडिफाइंड आ रही है। ऐसा क्यों? क्योंकि हर एक सिंबल भले ही आपने उसका डिस्क्रिप्शन सेम दिया हो बट यूनिक होता है, उसके जैसा आप सिंबल दोबारा से यूज़ नहीं कर सकते, यानी आप उसकी वैल्यू को किसी और में स्टोर नहीं कर सकते। अगर मैं अब वी लिखूंगा तो वी आएगा, और अगर मैंने इसमें ऑब्जेक्ट ऑफ पी में कुछ और वैल्यू दे दी, नॉट लगा दिया, नॉट, मैंने यहाँ प्रिंट किया ऑब्जेक्ट ऑफ पी, यहाँ पे Vaibhav is not a good boy आ जाएगा, ठीक है। तो समझ आया सिंबल किस तरीके से काम करता है। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए, तो इसलिए इस पर ज़्यादा फोकस नहीं करना, पर ये समझ आया तभी भी, ठीक है। ये थोड़ा इंटरव्यू के पर्सपेक्टिव से हम देख सकते हैं कि मतलब काम का है, शायद कोई पूछ सकता है कि ये क्या होता है, ठीक। अब उसके बाद हमारा अगला जो डेटा टाइप है वो है हमारा NaN। तो NaN stands for not a number. जब हम किसी भी ऐसी चीज़ पर ऑपरेशन लगाते हैं ना कि वो पॉसिबल ही नहीं है, तो हमारा क्या रिटर्न होता है, NaN। जैसे मैंने यहाँ पे एक स्ट्रिंग थी हाई, उसमें मल्टीप्लाई कर दिया 2 का, तो कंप्यूटर हो गया परेशान कि करें तो करें क्या।
ठीक है। तो उसने रिटर्न क्या कर दिया, NaN, कि ये तो नंबर ही नहीं है भाई, जो मेरे पास वैल्यू मैंने कैलकुलेट की वो तो नंबर ही नहीं है, ठीक। तो ये होता है। अब हम बात कर रहे थे नल और अनडिफाइंड की, मैंने आपको कहा था कि कंफ्यूजिंग हो सकता है, तो देखते हैं क्या होता है। तो जो नल होता है वो हम फोर्सफुली डालते हैं कि ये हाँ ये नल है, मतलब इसमें कोई वैल्यू नहीं है, ये हम जानबूझ के बताने के लिए नल डालते हैं। पर अनडिफाइंड क्या होता है कि हमने कोई वेरिएबल को डिक्लेयर कर दिया है बट उसको कोई वैल्यू अभी तक असाइन नहीं की, तो जो उसमें इनिशियली उसमें जो स्टेट रहेगी वो अनडिफाइंड होगी, ठीक है। तो ये अंतर होता है। जैसे मैंने यहाँ पे एक वेरिएबल बनाया पुअर, पर इसको कोई वैल्यू नहीं दी, ठीक। तो उसको अगर मैंने कंसोल लॉग कराया तो मेरे पास यहाँ अनडिफाइंड आ गया। और मैंने जब ज़बरदस्ती यहाँ पे नल डाला, अब आप कहोगे ज़बरदस्ती नल डालोगे क्यों आप, कि मान लो इसमें पुअर से पहले इसमें किसी का नाम था पर उसका नाम अब मेरा काम पूरा हो गया उस नाम से, तो अब मेरे को कुछ देर के लिए वहाँ पे कोई नाम नहीं चाहिए, तो वहाँ पे मैं नल डाल दूंगा, ठीक है। तो नल क्या होता है, एक एम्प्टीनेस को शो करता है, और जब मैं इसको कंसोल लॉग कराया तो नल आ गया, ठीक। तो ये नल और अनडिफाइंड का कॉन्सेप्ट समझ आया, ठीक है। तो ये था। अब हम चलते हैं नॉन प्रिमिटिव डेटा टाइप्स की तरफ। तो हमारा नॉन प्रिमिटिव डेटा टाइप कौन सा है, ऑब्जेक्ट। तो ये क्या करता है, स्टोर करता है की वैल्यू पेयर्स को। जैसे ये मैंने पहले बता चुका हूँ, जैसे हमने एक ऑब्जेक्ट बनाया था, यहाँ पे आप कुछ की दे दीजिए और आप इसको ऐसे की दीजिए हेलो वर्ल्ड, या फिर आप यहाँ पे डायरेक्ट लिख दीजिए, बात एक ही रहेगी, ठीक है। तो अब ये देखिए world is not defined, world को ये रखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये बात एक ही है, यानी कि मैं ये कहना चाहता हूँ ये वाला स्टेटमेंट और ये वाला स्टेटमेंट सेम है, यानी वो इस वैल्यू को भी बाय डिफॉल्ट ये कर ही देता है, ठीक है। मतलब देख लो तभी यहाँ पे जैसे अगर मैं इसको प्रिंट भी कराऊँ ना, फॉर इन लूप चला के प्रिंट कराऊँ, तो ये भी आपके पास स्ट्रिंग ही रिटर्न होगी, ठीक है। तो अब मूव करते हैं। तो ये है हमारा टाइप ऑफ ऑपरेटर। तो ये क्या करता है, हम कोई भी वैल्यू को या वेरिएबल के आगे जब हम टाइप ऑफ लिख देते हैं और उसको कंसोल लॉग कराते हैं तो उसका हमको टाइप पता चल जाता है। या कंसोल लॉग ना कराएं, हम यहाँ पे ये चेक कर सकते हैं कि if type of is dark equal to equal to boolean, ठीक है, उससे कंसोल लॉग बुलियन फाउंड। देखो तो देखो यहाँ पे बुलियन इस तरीके से लिखना है, तो ये बुलियन फाउंड, ठीक है। तो इस तरीके से हम टाइप को कंपैरिजन कर सकते हैं, ठीक है। इसमें किसी को प्रॉब्लम ऑब्जेक्ट्स में और टाइप ऑफ में? ठीक। तो अब हम मूव करते हैं कंडीशनल्स की तरफ, ठीक। तो कंडीशनल्स क्या है, जैसे हमारा हो गया if, else if और एल्स। तो ये हमने जितनी भी Programming लैंग्वेजेस हैं उनमें भी पढ़ रखा है। तो इसमें क्या होता है, जो कंडीशन हम पास करते हैं अगर वो ट्रू होती है तो उसके अंदर का कोड एग्जीक्यूट होता है। और अगर ऐसे हम लैडर बनाते जाते हैं कि इफ़ के अंदर जाएगा वो और चेक करेगा कि क्या ये कंडीशन ट्रू है, अगर नहीं है तो आगे बढ़ेगा, फिर चेक करेगा कि क्या ये वाली ट्रू है, फिर जैसे अगर ट्रू हो गया तो फिर वो बिल्कुल बाहर आ जाएगा, फिर वो कोई और कंडीशन चेक नहीं करेगा। और अगर इनमें से कोई सी भी एल्स if else if करके अगर मल्टीपल कंडीशन है और कोई सी भी कंडीशन ट्रू नहीं होती तो कौन सा रन करेगा कोड, हमारा एल्स ब्लॉक के अंदर वाला, ठीक। तो ये हमारा if else होता है। अब दूसरा कंडीशनल कौन सा होता है, टर्नरी ऑपरेटर, ठीक। तो ये क्या होता है, एक सिंगल लाइन में जब आपको कंडीशन लिखनी हो तो उस तरीके से। तो इसमें क्या होता है, ये कंडीशन आप पहले लिखते हैं इस तरीके से, उसके बाद एक आप लगा देते हैं क्वेश्चन मार्क जो कि शो करता है कि हमारी कंडीशन ख़त्म हो गई है। उसके बाद जो वैल्यू या जो काम ट्रू होने पर होना चाहिए वो यहाँ पे आएगा, ठीक। और जो काम या वैल्यू मतलब फंक्शनैलिटी आपको फॉल्स होने पर चाहिए वो यहाँ पे आ जाएगी, राइट। तो ये हमारा होता है टर्नरी ऑपरेटर। तो जब हमको if else statement कब चाहिए होता है यूज़ में, जब हमको ज़्यादा कंट्रोल कंडीशंस पर चाहिए होता है और फ्लेक्सिबिलिटी भी चाहिए होती है कि हमको मल्टीपल कंडीशंस डालनी है, तो वो टर्नरी ऑपरेटर में ज़्यादा पॉसिबल नहीं है। पर एल्स if का यूज़ करके हम बहुत ईजीली मल्टीपल कंडीशंस डाल सकते हैं, तो एल्स if को ऐसी कंडीशन में यूज़ करना चाहिए। वहीं अगर आपका काम ही छोटा सा है, जैसे ये डार्क मोड चेक करने का था, ठीक, तो इसके लिए मैं टर्नरी ऑपरेटर को प्रेफर करूँगा क्योंकि ये दिखने में स्लीक भी है और ईजीली अंडरस्टैंडेबल भी है अगर मैं छोटे में लिख रहा हूँ तो। ये हमारा क्या हो गया, टर्नरी ऑपरेटर। तो कंडीशनल आपको समझ आए, ठीक। तो मूव करते हैं लूप्स की तरफ, ठीक। तो लूप्स क्या होते हैं, जो बार बार रन होते हैं वो लूप्स होते हैं। तो पहला हमारा लूप है फॉर लूप, ठीक। अगर तुमको लग रहा है कि मैं थोड़ा जल्दी जल्दी चल रहा हूँ तो बता देना, ठीक है। तो अपना फॉर लूप है, तो ये क्या होता है, इसमें पहली जो कंडीशन होती है उसमें हम इनिशियलाइज करते हैं अपने वेरिएबल को, जैसे कि या कोई एग्जिस्टिंग वेरिएबल है तो उसकी भी इनिशियल वैल्यू क्या रहेगी वो हम यहाँ लिखते हैं इनिशियल कंडीशन। फिर जो हमारा कोड है वो चेक करेगा कि एक तरीके से समझ लो जैसे आई की वैल्यू 0 थी, उसके बाद वो चेक करेगा कि क्या आई की वैल्यू 10 से कम है, तो हाँ है, ठीक, तो वो कंसोल लॉग कर देगा। उसके बाद क्या होगा, ये ब्लॉक यहाँ पे जाएगा, तो अब क्या होगा, आई प्लस प्लस हो जाएगा, तो अब आई की वैल्यू 1 हो गई। फिर कंडीशन पाएगा क्या आई की वैल्यू 10 से कम है, हाँ है, तो फिर वो वापस से प्रिंट हो जाएगा।
ठीक, एंड फिर वापस उसकी वैल्यू हो जाएगी 2। तो इस तरीके से हमारा फॉर लूप काम करता है, ठीक। और कब तक काम करता है, जब तक कि कंडीशन उसको ट्रू मिलती रहती है। तो ये हमारा जो कोड है ये 0 to 10 चल रहा है, लेकिन लेस देन 10 है इसलिए 0 to 9 print करेगा, ठीक। उसके बाद हमारा आता है वाइल लूप। तो ये क्या करता है, इसमें जो कंडीशन पास करते हैं ये पहले उससे चेक करता है और उसके बाद उसके कोड को एग्जीक्यूट करता है अगर वो ट्रू होती है तो। जैसे हमने यहाँ पे एक एग्जांपल ले रखा है, अगर मैं इसको चला के दिखाऊँ, ये 0 to 9 he print कर रहा है, ठीक है। पर ये क्या कर रहा है, पहले एक वेरिएबल हमने इसमें बाहर ही डिफाइन कर दिया, जो उसमें हम इनिशियलाइजेशन अंदर कर रहे थे फॉर लूप के, इसमें ये पहले से करके रखना है, और कंडीशन हमको यहाँ पे डालनी है और अपडेशन हमको कोड के अंदर करना है, ठीक है। तो हमने क्या किया, यहाँ पे चेक किया कि num is less than 10, ठीक, और हम कंसोल लॉग कराना है, मतलब करा रहे हैं। तो इसमें इम्पोर्टेंट ध्यान देने वाली बात यह है कि ये कंडीशन सही होगी तभी रन करेगा। दूसरी बात, इसमें अपडेशन ज़रूर से डालना है वरना इनफाइनाइट लूप चल जाएगा, ठीक। और तीसरी बात, इसकी जो कंडीशन है वो वैलिड होनी चाहिए कि पता चले तुम्हारे 10 की मतलब नम की वैल्यू 0 है, लेकिन तुम चेक कर रहे हो कि जब इसकी वैल्यू ग्रेटर देन 10 हो तब ये प्रिंट हो, तो ये कभी रन ही नहीं होगा, ठीक है। तो इस चीज़ को हमेशा ध्यान रखना है, चेक कर लेना है अगर आपका कोड में रन नहीं कर रहा है तो। अब आते हैं हम do while loop की तरफ। तो हमारा do while loop क्या करता है, देखो, do while loop runs at least once unlike the while loop. While loop तभी चलता है जब उसकी कंडीशन ट्रू हो, लेकिन do while उसकी कंडीशन भले ही ट्रू ना हो लेकिन एटलीस्ट वंस तो वो चलेगा ही चलेगा। जैसे यहाँ ये प्रिंट तो होगा ही, भले ही नम की वैल्यू लेस देन 10 हो या नहीं, ठीक है। रिजल्ट दोनों का ही सेम आएगा, लेकिन अगर मैं ग्रेटर देन 10 भी कर देता तो एक बार तो उसकी वैल्यू प्रिंट होती ही नम की, ठीक है। तो इसमें मेरे को लगता नहीं कोई प्रॉब्लम होगी। तो हमारा अगला जो लूप आता है वो आता है for in loop. For in loop क्या होता है, ये इंडेक्स पर इटरेट करता है। इसको याद करने के लिए आप ऐसे कर सकते हो कि I N है तो फॉर इन मतलब इंडेक्स, ठीक। तो ये इंडेक्स के ऊपर इटरेट करता है। जैसे मैंने यहाँ एक आइटम ले लिया है, जैसे येलो मैंगो, इस तरीके से ऑब्जेक्ट बना दिया है, ठीक। तो अब मैं क्या करता हूँ, इसको रन करता हूँ, लेट I in items, ठीक। तो जब मैं इसको प्रिंट कर रहा हूँ तो हाँ देखो, तो यहाँ पे आ रहा है येलो मैंगो, तो नहीं पहले यहाँ पे आ रहे हैं सारे हमारे आई की वैल्यू, ठीक। तो जो कि है yellow, orange yellow, red, green. अब क्योंकि मैं इसको एक तरीके से इस तरीके से करता हूँ प्रिंट ताकि ये थोड़ा स्लीक लगे, ठीक। तो अब देखो यहाँ पे आ रहा है येलो मैंगो, यानी पहले येलो आ रहा है आई, और आइटम्स ऑफ आई से क्या हो रहा है, जो वैल्यू एक्सेस कर पा रहा हूँ मैं उसको, ठीक है। तो येलो पे क्या वैल्यू है, मैंगो, ऑरेंज येलो पे पपाया, रेड पे एप्पल। तो उस तरीके से ये काम करता है। तो ये फॉर इन लूप इस तरीके से काम करता है। अब आता है हमारा फॉर ऑफ लूप।
ठीक, फॉर ऑफ लूप क्या करता है, ये वैल्यू के ऊपर इटरेट करता है, ये इंडेक्स के ऊपर इटरेट ही नहीं करता। जैसे अगर हम ऊपर वाले आइटम्स में अगर लगाते हैं हम, तो हमें एक्सेस इसको डायरेक्टली कर सकते हैं आई से। जैसे हमने यहाँ किया लेट I of items, तो हम आई को प्रिंट करेंगे तो डायरेक्ट जो वैल्यूज़ है ना वो प्रिंट होंगी, कभी भी इंडेक्स प्रिंट होगा ही नहीं। ठीक, तो ये हमारा फॉर ऑफ लूप हो गया। अब आता है हमारा फॉर ईच लूप। तो ये क्या, ये थोड़ा सिर्फ एरे में ही लगता है, ठीक है। शायद एक मिनट चेक करके देखता है, आइटम्स डॉट फॉर ईच। हाँ तो देखो आइटम्स इस पर नहीं लगता, तो मतलब ये सिर्फ एरे का मेथड है, ठीक है। तो ये चीज़ हमको ध्यान रखनी है कि ये सिर्फ एरे पे, मतलब एरे पे काम करता है, ऑब्जेक्ट पे नहीं, ठीक है। तो हमने क्या किया, मार्क्स लिए हैं 4 8 6 9 2 4। तो ये क्या किया है, इसमें जो पहला एक तरीके से समझो हम लिखते हैं इसमें फॉर ईच, और उसके बाद जो हम करते हैं वो एक फंक्शन है, ये एक हमने इसमें फंक्शन पास किया है, और फंक्शन क्या होता है वो अभी हम आगे देखने वाले हैं। लेकिन ये एक फंक्शन है एरो फंक्शन, जिसमें पहला आर्ग्यूमेंट हमारा क्या है आइटम, और दूसरा हमारा आर्ग्यूमेंट क्या है इंडेक्स, यानी ऑटोमेटिक इस फंक्शन में पास कर देता है उसको। और जब हम इसको प्रिंट कराते हैं तो आइटम प्रिंट हो जाएगा 4 इस तरीके से, और उसके साथ में उनका इंडेक्स प्रिंट हो जाएगा 0 1 2 3। इसी चीज़ को अगर मैं रिफ्रेश करके लिखना चाहूँ तो मैं इस तरीके से लिख सकता हूँ, मार्क्स डॉट फॉर ईच तरीके से फंक्शन आइटम इंडेक्स तरीके से, राइट। तो ये भी सेम वैल्यू रिटर्न करेगा, ठीक है। तो बस वो फंक्शन को लिखने का तरीका अलग है, बाकी तरीका मतलब बाकी रिजल्ट दोनों का सेम आएगा, ठीक। तो जैसे अगर मैं यहाँ पे इसको भी चला के दिखाऊं, ये यहाँ पे लगेगा, तो यहाँ पे भी देखो रिजल्ट सेम ही आएगा, ठीक है। तो ये हमारा फॉर ईच लूप हो गया, ठीक। उसके बाद हमारा आता है ब्रेक एंड कंटिन्यू, ये होते हैं हमारे जंप स्टेटमेंट्स, ठीक है। तो इससे क्या होता है, कंटिन्यू से क्या होता है, आपने किसी लूप में किसी कंडीशन को पास करके डाल दिया कंटिन्यू, तो वो उस कंडीशन के ट्रू होने पे उसके आगे का कोड रन नहीं करेगा और अगले इटरेशन पे चला जाएगा, यानी नेक्स्ट मूव कर जाएगा, वापस से ऊपर आ जाएगा। और ब्रेक में क्या होगा, अगर ब्रेक की कंडीशन कहीं पे भी ट्रू हो जाती है तो वो इमीडिएटली उस लूप के ही बाहर आ जाएगा, यानी आगे मूव कर जाएगा। इस चीज़ को हम इस एग्जाम्पल से समझते हैं तो ज़्यादा क्लैरिटी होगी।
हमने क्या किया यहाँ पे नम की वैल्यू 0 रख दी और फ्लैग की वैल्यू ट्रू। तो हमने यहाँ क्या किया है, फ्लैग को कर दिया ट्रू कि जब फ्लैग की वैल्यू ट्रू हो तभी रन हो। पर इसमें कहीं भी हमने अपडेट मतलब एंड की कंडीशन नहीं डाली, मतलब समझ रहे हो, अपडेशन कंडीशन भी नहीं डाली कि फ्लैग की वैल्यू फॉल्स हो जाएगी। तो ये एक तरीके से अगर हम इसमें कोई भी ब्रेक स्टेटमेंट नहीं डालेंगे तो ये इन्फाइनाइट लूप बन जाएगा। पर अब हम यहाँ पे कर क्या रहे हैं कि हम नंबर की वैल्यू को अब प्लस कर रहे हैं और फिर हम चेक कर रहे हैं कि अगर नंबर की वैल्यू 2 है तो कंटिन्यू कर दो, यानी कि इस वाले के नीचे का कोड रन मत करो और लूप में आगे बढ़ो। पर अभी वो कंडीशन ट्रू नहीं है तो आगे बढ़ते हैं। तो कंसोल लॉग करेंगे तो वैल्यू आ गई 1, ठीक। फिर वो चेक कर रहा है कि 5 के बराबर है, नहीं है, तो अब आगे बढ़ते हैं। अब 1 वैल्यू थी, वापस अपडेट होकर 2 हो गई। तो अब वो चेक कर रहा है क्या वैल्यू 2 है, तो हम बोलेंगे हाँ है। तो अब क्या होगा, कंटिन्यू। तो अब इसके नीचे जाएगा ही नहीं, अब वापस से ऊपर आ जाएगा और वो वैल्यू को अपडेट कर देगा 3। तो अब वो पूछेगा क्या वैल्यू 2 है, बोलेगा नहीं, तो आगे बढ़ो। तो कंसोल लॉग नम, तो वैल्यू क्या हो गई, प्रिंट 3 प्रिंट हो गई। यहाँ पे तुमको दिख रही होगी ये वैल्यू हमारी 3 प्रिंट हो गई। उसके बाद मैंने क्या किया, फिर चेक किया क्या 5 है, नहीं है। फिर मैंने उसके वैल्यू को बढ़ाया, यहाँ पे वापस से आया, तो क्योंकि कंडीशन तो अभी भी ट्रू है ना ये वाली, चेक होके वापस से आया अंदर। उसके बाद वो कर रहा है उसको वैल्यू को बढ़ा दे रहा है, तो अब वैल्यू 4 हो गई। फिर चेक किया नहीं है, प्रिंट कर दिया। फिर चेक किया नहीं है, वापस वैल्यू बढ़ गई, 5 हो गई। चेक किया नहीं है तो प्रिंट कर दिया 5। फिर चेक किया कि क्या वैल्यू 5 है, तो बोला हाँ है। तो वो कह रहा ब्रेक, कह रहा अब तुम आगे करो ही मत कुछ, हो गया तुम्हारा, अब तुम यहाँ पे आ जाओ, बाहर आ जाओ लूप के, सिंपल। तो ये हमारा ब्रेक स्टेटमेंट हो गया। तो समझ में आया ब्रेक एंड कंटिन्यू कैसे काम करते हैं, और जितने भी मैंने अभी तक लूप्स बताए वो कैसे काम करते हैं, ठीक है। तो अब मूव करते हैं हमारे अगले टॉपिक की तरफ, जो कि है स्ट्रिंग्स। ठीक, तो स्ट्रिंग्स क्या होती हैं मैंने बताया था, जो कि हमारे लिटरल्स यानी कि अल्फ़ाबेट्स या कैरेक्टर्स, स्पेशल मतलब जो कैरेक्टर्स होते हैं उनको स्टोर करने के काम आती हैं। ठीक, तो ये तीन तरीके से हम स्टोर कर सकते हैं। जैसे हमारा ये हो गया इस तरीके से, ठीक, या दूसरा तरीका क्या हो गया कि हम यहाँ पे एक मिनट इस तरीके से डबल कोट्स का यूज़ कर सकते हैं, तो ये भी एक तरीका हो गया। और तीसरा तरीका कौन सा हो गया, ये वाला, इसमें हम बैकटिक का यूज़ करते हैं। तो बैकटिक का यूज़ करने से ये होता है कि आप मल्टी लाइन में लिख सकते हैं, ठीक। और दूसरा फ़ायदा ये है कि अगर आपने ये डॉलर और ये इस तरीके से यूज़ कर लिया तो आप बीच में अपने वेरिएबल्स को भी यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे अगर मैं कंसोल लॉग कराऊँ प्रोडक्ट को, यहाँ पे प्रोडक्ट की वैल्यू देखो क्या ही है, मोटो G51 5G, फिर ये पूरा फीचर आने लग गया है इसका, ठीक है, फीचर वाला ऑब्जेक्ट डायरेक्टली प्रिंट हो गया है, उसके बाद नेक्स्ट लाइन भी प्रिंट हो गई। तो ये मल्टी लाइन को लिखने के काम आता है, ठीक है।
तो इस तरीके से हम तीन तरीके हैं जिनकी मदद से स्ट्रिंग को स्टोर करते हैं। बात आती है एस्केप सीक्वेंस कैरेक्टर्स। तो ये क्या होते हैं, अब जैसे मान लो मैंने सिंगल कोट वाला स्ट्रिंग यूज़ कर रखा है और मुझे प्रिंट भी कराना है अपने स्ट्रिंग में, जैसे सी यूज स्टूडेंट ऐसे लिखना है, तो अगर मैं इसको यहाँ लिखने जाऊँगा तो कंप्यूटर के लिए तो ये यहीं पे ख़त्म हो जाना था। तो इसलिए मैं इसके आगे एक स्लैश बैक स्लैश लगा देता हूँ, जिससे समझ जाए कि मुझे इसके एक कैरेक्टर को अपने कंसीडर नहीं करना उस चीज़ के लिए, ठीक। उसके बाद क्या होता है, उसी तरीके से मान लो डबल कोट मैंने यूज़ किया था और मुझे फिर से डबल कोट ही प्रिंट करना है अपनी स्ट्रिंग में, तो मैं इसमें भी बैक स्लैश का यूज़ करूँगा, बैकवर्ड स्लैश। और अब जैसे मेरे को देखो इस तरीके से बैकवर्ड स्लैश को प्रिंट करता हूँ तो कंप्यूटर सोचता है अच्छा ये इसको स्किप करना चाह रहा है किसी चीज़ को, पर नहीं, हम एक्चुअल में प्रिंट ही वही करना चाह रहे हैं। जैसे यहाँ पे हम एक बार मैं करके दिखाता हूँ क्या कहना चाहता हूँ। कंसोल लॉग ये किया मैंने, तो देखो यहाँ पे आया ये प्रिंट क्या है। तो अगर मैंने यहाँ पे ये लगाया होता कि मान लो मुझे एक्चुअल में ये बैक स्लैश भी चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, इसके आगे एक और बैक स्लैश लगा दूंगा और इस वाले स्ट्रिंग के लिए मैं ये लगा दूंगा, यानी ये वाला जो स्लैश है ये इसके लिए है, ठीक, और ये वाला जो स्लैश है ये इसके लिए है। तो अब देखो ये भी प्रिंट हो गया है यहाँ पे। समझ आ रहा है ये क्या किया मैंने। जैसे अगर मैंने ये किया तो ये अब डबल स्लैश प्रिंट कर देगा, लेकिन अगर मैंने दो ही डाले होते तो सिर्फ एक को प्रिंट करता। तो ये एस्केप सीक्वेंस कैरेक्टर्स होता है। दूसरा होता है हमारा बैक स्लैश एन, तो ये क्या होता है नेक्स्ट लाइन के लिए। उसी तरीके से एक हमारा होता है बैक स्लैश टी, तो वो क्या होता है टैब का स्पेस दे देता है एक, ठीक। तो अब चलते हैं कुछ प्रॉपर्टीज़ ऑफ मेथड के जो स्ट्रिंग में काम आते हैं, ठीक, जो कि ज़्यादातर ओरिजिनल स्ट्रिंग को चेंज नहीं करते हैं। तो एक हमारी प्रॉपर्टी होती है, प्रॉपर्टीज़ का मतलब क्या होता है कि आप उनको डॉट करके मतलब उसको आपको कॉल नहीं करना पड़ता और मेथड को आपको कॉल करना पड़ता है, ठीक। जैसे अगर मैं यहाँ पे डॉट लेंथ का यूज़ किया तो मुझे क्या पता चल जाएगा कि स्ट्रिंग की लेंथ कितनी है, कितने कैरेक्टर्स उसमें हैं, including the white space characters, यानी कि स्पेस बार जो होता है एम्प्टी, उसको भी वो काउंट करता है, ठीक है। फिर आता है हमारा टू अपर केस मेथड, ये करता है हमारे स्ट्रिंग के सभी कैरेक्टर्स को अपर केस में कन्वर्ट कर देता है। उसके बाद आता है हमारा टू लोअर केस, तो वो क्या करता है लोअर केस में कर देता है, तो ये तो सिंपल था। अब आता है हमारा स्लाइस, तो स्लाइस क्या होता है, ये हमारे एक तरीके से समझो, जैसे मैंने इसमें जो वैल्यू पास की 2, तो ये क्या करेगा 0 1 2, तो 2 उसको मिल गया, तो 2 से लेके तो इसमें एंड वैल्यू क्या दे रखी है 4, तो 4 से पहले तक का ये 2 3 4 अगला 4 नहीं लेना, 4 से पहले ही रुक जाना है। तो ये जो वैल्यू होगी ये प्रिंट हो जाएगी, यानी पहली वैल्यू से जो एंड वैल्यू दी है उसके पहले तक। समझ आया?
तो ये इस तरीके से काम कर रहा है। अब बात आती है रिप्लेस की। तो रिप्लेस क्या करता है, जैसे मैंने यहाँ पे किया, देखो यहाँ प्रिंट हो गया पी ओ, तो यहाँ पे मैंने क्या किया, स्मॉल ओ को कैपिटल ओ से किया, पर इसमें तो दो ओ थे, तो रिप्लेस क्या करता है, सिर्फ पहले वाले को ही चेंज करता है, ठीक है, ऐसा होता है। ये हमारा रिप्लेस मेथड हो गया। उसके बाद और ये हमारे किसी भी जैसे अगर मैं इसको रिप्लेस करता हूँ, ठीक है, और इसके बाद मैंने कराया कंसोल लॉग वेज, तो देखो अभी भी वो ओरिजिनली वही है, तो इसने हमारे ओरिजिनल स्ट्रिंग को चेंज नहीं किया है, ठीक। इसी तरीके से एक हमारा मेथड होता है ट्रिम, तो ये क्या करता है, जो आगे और पीछे, यानी कि स्ट्रिंग के स्टार्ट होने से पहले, यानी स्ट्रिंग के पहले एक्चुअल कैरेक्टर आने से पहले और लास्ट एक्चुअल मतलब जो विजिबल कैरेक्टर है उसके बाद जितना भी स्पेस होता है उसको रिमूव कर देता है, ठीक। अब बात आती है एक बात की कि स्ट्रिंग्स इम्यूटेबल होते हैं, यानी कि आप उसमें इंडेक्स से कुछ भी चेंज नहीं कर सकते। जैसे मैंने एक वेरिएबल ले रखा है मी इक्वल टू रामानुजना, और मैंने उसमें कर दिया कि मी ऑफ जीरो को कर दो के, तो ऐसा नहीं होगा कि कामानुजना हो जाएगा, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है, ठीक। तो ये हमारा स्ट्रिंग्स इम्यूटेबल होती हैं। तो स्ट्रिंग्स आपको समझ में आई, ठीक। अब चलते हैं हम एरे पे। एरेज क्या होती हैं, जब हम रिप्लेस पे चेक कर लेते हैं, स्प्लिट की मदद से कर सकते हैं। जैसे हम क्या करेंगे, हमने करना होता है console.log, तो मैंने इसमें स्प्लिट मेथड ही नहीं बताया, ओके। तो हम क्या करते हैं, स्प्लिट करते हैं इसको, ठीक, और हम इसको स्प्लिट करते हैं ओ से, ठीक। तो ये देखो पी अलग हो गया, टी ए टी अलग हो गया, और एंड में खाली था तो वो अलग हो गया। और उसके बाद मैं क्या करता, इसको ज्वाइन करता, तो ज्वाइन करते वक्त यहाँ पे क्या लगाता, कैपिटल ओ लगा देता। अब देखो यहाँ दोनों बदल गए, ठीक है। स्प्लिट क्या करता है, एक एरे रिटर्न करता है, और एरे में ज्वाइन मेथड आता है जो कि अब हम अभी पढ़ने वाले हैं। वो क्या करता है, सभी एलिमेंट्स को जोड़ देता है और जो पास कर दोगे उसके साथ जोड़ देगा और स्ट्रिंग रिटर्न कर देगा। तो अब मूव करते हैं आगे, एक मिनट।
ठीक है, तो एरेज किस लिए काम आते हैं? जब हम मल्टीपल वैल्यूज़ को एक ही वेरिएबल में स्टोर करना चाहते हैं, मल्टीपल डेटा टाइप्स होते हैं उनको हम एक ही में स्टोर करना चाहते हैं। जैसे मैंने क्या किया, 45 नेम ट्रू, फिर एक और एरे बनाई, फिर एक ऑब्जेक्ट बनाया, तो इन सबको ग्रुप कर दिया और उसको किस में कर दिया, एरे नाम ARR नाम के वेरिएबल में स्टोर कर दिया। तो ये अपना क्या हो गया, एक एरे हो गया। ठीक, और एरे क्या होता है, एक स्पेशल टाइप होता है ऑब्जेक्ट का, जो हमने ऑब्जेक्ट ऊपर पढ़ा था ना, जहाँ पे जो की है ना, यहाँ पे मैं डालता हूँ विद नंबर्स एज की। ठीक, तो जो की है वो हमारे नंबर्स होते हैं इंक्रीमेंटल ऑर्डर में, जैसे 0 1 2 3 इस तरीके से हमारे की होते हैं। ठीक, तो ये हमारा एरे हो गया। जैसे 45 हमारा किस की पे है, 0 पे, या इंडेक्स भी कहते हैं उसे। ट्रू हमारा किस पे है, 2 पे। ठीक, उसके बाद क्या होता है कि हमें एरे में कुछ भी एक्सेस करना है, कोई भी वैल्यू अपडेट करनी है, तो उसको हम उसकी की की मदद से कैसे कर सकते हैं, एरे और उसका इंडेक्स हम पास कर देंगे। ठीक, तो ये इस तरीके से काम करता है। अब जैसे बताओ, मैंने यहाँ पे क्या किया, एक वैल्यू को इनिशियलाइज कर दिया है। ठीक, array of 10 equal to high. पर हमारे एरे में तो प्रॉब्लम क्या थी, इतने 1 2 3 4 5 ही आइटम्स हैं, और ये हमने 11th index यानी कि समझ लो 11th position यानी 10th index है ना, वहाँ पे कुछ डाल दिया। तो ये क्या करेगा, इसके पहले जितने भी थे उन सब में अनडिफाइंड डाल देगा। ठीक है, अनडिफाइंड डाल दिया। उसके बाद जैसे अगर मैं इसकी अब लेंथ निकालता हूँ तो लेंथ कितनी आ जाएगी इसकी, 11 आ जाएगी। ठीक, फिर अगर मैं इसको टू स्ट्रिंग कर दिया तो इस तरीके से ये आ जाएगी। अगर मैंने ये ना किया होता तो ये इस तरीके से आता। ठीक है, स्ट्रिंग में कन्वर्ट होकर इस तरीके से दिखता है। अब हम बात करते हैं जॉइन की, जैसे हमने ऊपर बताया था। जैसे मैंने अगर ये इसको ये कर दिया तो तुम देखोगे कंसोल लॉग किया है, जॉइन के लिए हमको कंसोल लॉग करना पड़ेगा। तो ये देखो एक स्ट्रिंग हमको रिटर्न हो गई है, और इसको हमने इससे ज्वाइन किया है तो ये इस तरीके से आने लग गया है। ठीक है, तो अब मैं तुमसे एक सवाल पूछने वाला हूँ। ठीक है, तो इसके आगे मैं पहले कंसोल लॉग को हटाता हूँ, जिससे तुम बताओगे क्या प्रिंट होने वाला है। तो इसको बताओ तुम क्या प्रिंट होगा। अगर तुम यूट्यूब पे देख रहे हो तो कमेंट में बताओ, बताओ बताओ क्या होगा। सिंगल स्लैश प्रिंट होगा। तो अगर आप सही थे तो बताइए, ये आपका आ गया सिंगल स्लैश आएगा। ठीक है, क्यों? क्योंकि ये एक एस्केप सीक्वेंस कैरेक्टर था।
ठीक, अब बात आती है पॉप मेथड। तो पॉप क्या करता है, लास्ट एलिमेंट को रिमूव करता है। अब जो मैं कह रहा था, मैंने मान लो इसको 10 कर दिया, तो मैं इसको प्रिंट कर रहा था, ठीक है। तो पहले मेरे पास क्या आ रहा था, इतने अनडिफाइंड्स आ रहे थे। तो जैसे ही मैं इसको पॉप करूँगा तो ये मेरा 10 हट जाएगा। पर अब JavaScript इतना चालाक है कि जब ये वैल्यूज़ अनडिफाइंड है, यानी कि आज तक इसको यूज़ ही नहीं किया गया, तो ये इनको भी हटा देगा। तो ये अनडिफाइंड का मतलब होता है। पर अगर इनमें से मैं किसी भी वैल्यू को नल डिफाइन करता, जैसे अगर मैं यहाँ पे, चलो पहले बताता हूँ क्या होगा। मैंने जब इसको किया, अब देखो यहाँ से 10 भी हट गया, एक मिनट, पहले तो 10 भी हट गया था। अब जैसे अगर मैं, वेट अ मिनट, क्या होगा, ये अनडिफाइंड अभी तक रहेंगे, ठीक। तो ये इसको मतलब एक तरीके से समझ लो, अगर मैं इसको प्रिंट करने जाऊंगा अभी एरे को, अगर मैं इसको प्रिंट करने जाऊं for let I in array, मैं अगर कराऊँ console.log i comma array of i, तो मेरे पास क्या प्रिंट होगा, देखो मेरे पास सिर्फ 4 तक प्रिंट हो गए, जो अनडिफाइंड वाले हैं वो प्रिंट ही नहीं होंगे, ठीक है। तो लूप में अनडिफाइंड वाले नहीं प्रिंट होते। तो ये मेरा कहने का मतलब था। ठीक, अब मूव करते हैं आगे। पॉप समझ आ गया होगा। पुश क्या करता है, पुश क्या करता है, एक एंड में एलिमेंट को डाल देता है, ठीक। तो JavaScript में क्या होता है, स्टैक या आपको क्यू इम्प्लीमेंट आप एरे की मदद से ही कर सकते हो डायरेक्टली, आपको अलग से क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक। तो पुश से क्या होता है, आप एलिमेंट एंड में ऐड कर सकते हो उस तरीके से पास करके। शिफ्ट से क्या हो सकता है, आप आगे से यानी एरे के स्टार्टिंग से एक एलिमेंट को रिमूव कर सकते हो। और अनशिफ्ट से क्या होता है, आप एरे के आगे सबसे फ्रंट पे एलिमेंट्स को डाल सकते हो, जीरो इंडेक्स पे, बेसिकली आगे शिफ्ट हो जाएंगे वो, ठीक है। तो अनशिफ्ट में क्या होगा, वो फॉरवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट हो जाएंगे, और शिफ्ट से क्या होगा, वो पीछे खिसक जाएंगे, यानी एक वैल्यू हट जाएगी और वो पीछे खिसक जाएंगे। तो ये शिफ्ट और अनशिफ्ट इस तरीके से काम करते हैं। अब बात करते हैं फिल की। तो फिल क्या करता है, जो मैंने इसमें वैल्यू पास की है और स्टार्टिंग इंडेक्स और एंडिंग इंडेक्स दिया है, वहाँ तक वो सेम वैल्यू सेव हो जाएगी। जैसे अगर मैं करूँ एरे डॉट फिल, फिल करना है ओ से या ओ ओ ओ से, फ्रॉम 2 to 4, ठीक। और मैंने करा दिया console.log array, ठीक। तो देखो इसने ओरिजिनल एरे को ही चेंज कर दिया और ओ ओ ओ ओ ओ ओ भी कर दिया। कहाँ तक मैंने इसमें पास किया 2 to 4, तो 4 से पहले तक, ठीक है। जितने भी ऐसे होते हैं मेथड्स उनमें 4 से पहले तक, यानी कि आपको जो एंड वाला उसके पिछले पोजीशन तक के काउंट करते हैं उसमें, ठीक है। तो इस तरीके से काम करता है।
अब बात करते हैं अगला मेथड है सॉर्ट, जो कि नाम से पता है क्या करेगा, सॉर्ट कर देगा हमारे एरे को। फिर हमारा आएगा रिवर्स, ठीक। तो रिवर्स क्या कर देगा, रिवर्स कर देगा, सिंपल, इसमें मैं क्या ही बताऊँ। अब बात आती है स्प्लाइस की, तो ये थोड़ा टफ है इसलिए आप इग्नोर भी कर सकते हैं क्योंकि इतना यूज़ भी नहीं होता। तो पर इसमें ये किस तरीके से काम करता है कि जैसे मान लो मेरे पास नम्स नाम की एरे थी, ठीक, तो उसमें पहले क्या 84, 95, 74, 65 था, और मैंने क्या किया, इस तरीके से किया nums dot splice 1, 1 क्या है कि स्टार्टिंग कहाँ से होनी है, 4 कहाँ तक, मतलब कितने एलिमेंट्स हटेंगे, ठीक, और फिर उन कितने एलिमेंट्स की जगह पर क्या आएगा, ठीक। तो ये एक तरीके से समझो कि मैंने क्या किया, 84 डाला, ठीक, फिर मतलब मेरी ये एरे थी, और स्प्लाइस करने से पहले जस्ट इमीडिएट हम जब इसको कंसोल लॉग करेंगे तो सिर्फ वहाँ पे एक मिनट आउटपुट, हाँ, तो यहाँ पे क्या होगा, 1 से लेके 4 तक इंडेक्स तक जितने भी होंगे वो आ जाएंगे, ठीक है। तो ये हमारे पास आ रहा है 95, 74, 65, यानी कि ये हमारे पास आया पार्ट, यानी जो पार्ट हटाया गया है पहले वो आ जाएगा, ठीक। तो यहाँ पे हमारे पास 0, 1, 2, 3, तो 4 इसके बाद में आता, तो इसके पहले तक के जितने एलिमेंट्स थे वो यहाँ से हमने हटा दिए, ठीक। तो मैंने क्या किया, अगर यहाँ पे 3 लिखता, ठीक, तो 3 एलिमेंट्स अभी भी 3 एलिमेंट्स ही हट रहे हैं। अगर मैं यहाँ पे 2 लिखता, अब देखो अब सिर्फ 2 एलिमेंट्स हटेंगे, 95 और 74। तो ये किस चीज़ का काउंट है, कितने एलिमेंट्स हटेंगे। अब जब हमने यहाँ 4 लिख रखा था तो यहाँ पे फर्स्ट इंडेक्स से 4 एलिमेंट्स थे ही नहीं, तो उसके लिए पॉसिबल जितने थे उसने हटा दिए 3। पर अगर हम यहाँ पे 2 लिखते हैं तो सिर्फ फर्स्ट इंडेक्स से जितने 2 एलिमेंट्स तक वो हटा देगा, ये काउंट जब तक 2 हो जाएगा। फिर क्या करेगा, वो उनकी जगह पर जो बाद के जितने भी वैल्यूज़ पास की गई हैं उनको रिप्लेस कर देगा। तो जब हम इमीडिएटली उसको करते हैं कंसोल लॉग, तो जो वैल्यूज़ हटाई गई हैं वो रिटर्न होती हैं और उससे हमारी ओरिजिनल एरे चेंज हो जाती है। तो अब जैसे मैं इसको ये करूँ, तो अब जो चेंज होने के बाद मेरी एरे बन गई, तो उसने क्या किया, मैं अगर यहाँ करता हूँ एक तरीके से इसको 2 ही कर देता हूँ, ठीक है, आउटपुट में हमारा ये आएगा। इससे क्या होगा, ये हट जाएंगे और इसकी जगह पे ये चारों इसको रिप्लेस कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आएगा, 84, 8, 8, 74, 96 एंड 65 भी आएगा, ठीक। तो समझ आया स्प्लाइस किस तरीके से काम कर रहा है। तो स्लाइस क्या करता है कि जैसे स्प्लाइस जो चीज़ रिटर्न कर रहा था और पर उसमें वो क्या कर रहा था, उसको रिमूव भी कर दे रहा था। स्लाइस क्या करता है, सिर्फ उतने से उतने पार्ट को दे देता है, बाकी एरे को चेंज नहीं करता है। अगर मैंने इसको ये किया, मेरे पास 95, 74 आ गया, लेकिन अभी भी मैं console.log करूँगा नम्स, तो देखते हैं क्या उसने हटाया। तो देखो उसने बिल्कुल ओरिजिनल एरे को रखा हुआ है, ठीक। तो ये स्लाइस इस तरीके से काम करता है कि उतने से उतने पार्ट को है क्या, बस ये बता दो तुम, तो वो चीज़ वो रिटर्न कर देता है एरे।
ठीक। अब बात करते हैं हम एरेज में किस तरीके से इटरेट कर सकते हैं। तो हमने सिंपल जो हमने पढ़े फॉर इन लूप से कर सकते हैं, फॉर ऑफ लूप से कर सकते हैं, फॉर लूप से कर सकते हैं और फॉर ईच लूप से कर सकते हैं। तो इनको मैं वापस बता के वापस से टाइम वेस्ट नहीं करना चाहूँगा। मूव करते हैं हमारे अगले मेथड की तरफ जो कि है मैप। तो मान लो मेरे पास एक एरे गिवन है ये, तो मैप क्या करता है, एक तरीके से समझो जो ये हर एक वैल्यू पर इटरेट करेगा और उस पर एक फंक्शन रन कर देगा। ठीक, जैसे मैंने यहाँ पे क्या किया items dot map और मैंने एक अंदर फंक्शन डिफाइन कर दिया। वो क्या करता है, वैल्यू लेता है और उसका डबल को रिटर्न कर देता है। ठीक है, रिटर्न वैल्यू इंटू 2। तो इससे क्या होगा, हर एक वैल्यू उस पर जाएगी और इंटू 2 हो जाएगी, फिर एक अगली वैल्यू जाएगी, फिर रिटर्न हो जाएगी। तो इससे एक नई एरे बनेगी, तो वो उसको मैं कहाँ स्टोर कर लूँगा, न्यू एरे में। तो अगर मैं जैसे इसको करके दिखाऊँ, इसको मैं ये कर दिया, आइटम्स ये प्रिंट होगा, ये न्यू एरे। देखो आइटम्स अभी भी वही हैं, लेकिन जो न्यू एरे है उसमें वो हर एक वैल्यू क्या हो गई, हर एक वैल्यू पे वो फंक्शन लग गया। समझ रहे हो, वो एक तरीके से इस प्रोसेस के गो थ्रू हो गई, तो वो डबल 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 सारे एलिमेंट्स हो गए। ठीक, I hope समझ आ गया होगा। तो अब बात करते हैं फिल्टर मेथड की। तो ये भी काफ़ी गजब का है। तो ये क्या करता है, ये हर एक एलिमेंट को एकदम समझ लो कसौटी ज़िंदगी की, यानी कसौटी पे परखता है। तो जो एलिमेंट उसकी कसौटी को पास कर गया वो एलिमेंट तो एरे में जाएगा, जो नई एरे बनने वाली है, बाकी नहीं जाएगा। एक तरह से समझ लो कि ये एक तरीके से प्लेसमेंट पे फिल्टर लगा दिया कि बच्चों पे हमने लगाया लूप और फिल्टर क्या किया कि जिनकी CGPA हो, CGPA को छोड़ो वो बेकार है, जिनके क्या कहते हैं, क्या चीज़ हो सकती है, जिनकी 12th में परसेंटेज इतने से कम हो, इतने से ज़्यादा हो, सिर्फ उनको चूज़ करो। ठीक, तो वो क्या करेगा, सिर्फ उनको चुन लेगा। जैसे हमारे आइटम्स में 75 से क्या फिल्टर आइटम्स में जब इटरेट किया तो उसने क्या चेक किया कि क्या value less than equal to 75 है, तो सिर्फ उन्हीं वैल्यूज़ को प्रिंट करेगा। तो ये 75 से कम नहीं है, ये भी नहीं है, पर ये दोनों है, तो उसने इन दोनों को प्रिंट कर दिया। ठीक, तो ये फिल्टर इस तरीके से काम करता है। अब बात करते हैं रिड्यूस की, जो कि ज़्यादातर लोगों को याद नहीं रहने वाला, क्योंकि ये इस तरीके का ही है, क्योंकि ये याद नहीं रहता, पर क्योंकि ये ज़्यादा यूज़ नहीं भी होता। पर मैं कहूँगा कि अगर आप इसको यूज़ करते हैं तो आप अच्छे प्रोग्रामर हैं। ठीक है, तो ये क्या करता है, जैसे मैंने मान लो मार्क्स को ये रख रखा है और मैंने लगाया मार्क्स डॉट रिड्यूस, तो ये दो आर्ग्यूमेंट लेता है इसमें जो फंक्शन है, प्रीवियस और वैल्यू। यानी कि अभी तक प्रीवियस क्या होता है, जो भी अभी तक मैंने पिछले ऑपरेशंस किए हैं उससे जो मैंने वैल्यू एक्यूमुलेट की है, और करंट वैल्यू जो कि मेरे लूप में चल के आ गया है इस वैल्यू पे, उसमें मैं क्या करता हूँ ऑपरेशन। तो ये थोड़ा समझने में इस तरीके से समझो कि मैंने 763 तक आ गया हूँ, ठीक। तो प्रीवियस में क्या है, इन दोनों का सम ऑलरेडी स्टोर्ड है, ठीक, और 63 उसमें भी जुड़ जाएगा और मैं उसको रिटर्न कर दूंगा। तो अब प्रीवियस की नई वैल्यू क्या हो जाएगी, ये तीनों। तो समझ रहे हो, और ये स्टार्ट कहाँ से हुआ, 0। तो अब सीन कुछ ऐसा है कि प्रीवियस जो है पहली वैल्यू के लिए हो जाएगा 0 और वैल्यू हो जाएगी 84, तो रिटर्न क्या हो जाएगा 84, ठीक है। तो प्रीवियस की वैल्यू अब हो गई 84 अगले के लिए। अगले पे जाएगा तो अब वैल्यू कितनी है 84, मतलब प्रीवियस की वैल्यू 84 और वैल्यू 74, तो रिटर्न क्या होगा, previous equal to 84 plus 75 या 74 जो भी था, 84 प्लस 74। तो ये इस तरीके से काम करता है। और ये हमने इनिशियल वैल्यू यहाँ पे दी, अगर मैं इसको 1 देता तो ये यहाँ पे 1 से शुरू होता और फिर ये प्रीवियस की वैल्यू 85 हो जाती, ठीक है। समझ आया किस तरीके से काम कर रहा है। जैसे अब अगर मैं यहाँ पे आउटपुट कराऊँ तो 390 आएगा, लेकिन अगर मैंने इसको इनिशियल वैल्यू 10 दे दी तो ये 400 आ जाएगा, ठीक है। और अगर मैं इसी तरीके से इससे क्या कर सकता हूँ, तुम ट्राई कर सकते हो इससे फैक्टोरियल बनाने का, कि फैक्टोरियल किस तरीके से बन सकता है इसी चीज़ से, ठीक। तो ये तुम कर सकते हो। अब बात करते हैं एरे डॉट फ्रॉम मेथड की। तो ये क्या करता है, ये एरे जैसे दिखने वाले जो डेटा टाइप्स हैं जिन पर हम इटरेट कर सकते हैं, जैसे अपना स्ट्रिंग हो गया या अपना ऑब्जेक्ट हो गया, तो उनको क्या करता है, एरे में कन्वर्ट कर देता है। जैसे मैंने क्या किया, यहाँ पे एक फ्रेंड लिया Vaibhav, friend equal to Vaibhav, string हो गई। तो मैंने उसको एरे में कन्वर्ट करने के लिए क्या किया, एरे, देखो मैं इसको कंसोल लॉग करा के दिखाता हूँ, एरे डॉट फ्रॉम, यानी इसमें से एक एरे बना दो। तो वो क्या करेगा, इसको इस तरीके से हर एक कैरेक्टर को एक आइटम एलिमेंट बना देगा हमारे एरे का। तो अगर ये तुमको दिख रहा है तो इस तरीके से, ठीक। तो ये हमारा एरेज था। तो ये समझ आया। तो मूव करते हैं हमारे JavaScript के लास्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक का, जो कि डॉम से पहले जो भी इम्पोर्टेंट था। डॉम में नहीं पढ़ाऊंगा क्योंकि वो हमारा अलग ही तरीका है उसमें रिएक्ट में डॉम करने का, ठीक। तो फंक्शंस क्या होते हैं, तो फंक्शंस एक रीयूजेबल ब्लॉक ऑफ कोड है, यानी कि हमने एक टास्क कुछ करता है हमारा कोड, तो उसका एक फंक्शन बना लिया। अब मैं क्या कर सकता हूँ, उस टास्क को किस तरीके से बार बार कर सकता हूँ, बस फंक्शन को कॉल कर दूंगा, वो टास्क हो जाएगा, कॉल किया हो गया। तो इस तरीके से मैं फंक्शन का इस तरीके से यूज़ करता हूँ।
और फंक्शन हमारे कुछ रिटर्न कर भी सकते हैं और नहीं कर सकते। जैसे मान लो मैंने एरिया नाम का फंक्शन बनाया तो वो क्या है, एरिया रिटर्न करता है। लेकिन अगर मैंने बनाया सेव टू डेटाबेस तो ये फंक्शन सिर्फ सेव कर देगा लेकिन रिटर्न कुछ नहीं करेगा, ठीक है। तो मतलब वो कुछ रिटर्न कर भी सकता है और नहीं भी कर सकता, सिंपल सा कहना ये। अब फंक्शन किस तरीके से डिक्लेयर करते हैं, तो दो तरीके हमारे डिक्लेरेशन के, यूजिंग फंक्शन कीवर्ड। तो फंक्शन कीवर्ड में कैसे होता है, जैसे मैंने यहाँ पे किया फंक्शन कीवर्ड को यूज़ और फंक्शन को एक नाम दे दिया से हाई, और मैंने उसके अंदर आर्ग्यूमेंट्स पास कर दिए। आर्ग्यूमेंट्स आपने पढ़े ही होंगे दूसरी Programming लैंग्वेजेस में। तो इसमें क्या होता है, आप जो भी चीज़ पास करेंगे उसको आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। जैसे अब मैंने क्या किया, इसको मैं करके ही देखता हूँ, तो से हाई मैंने इसे पास कर दिया वैभव, यहाँ पे आ जाएगा hello Vaibhav from function keyword. तो इस तरीके से मैंने स्ट्रिंग लिटरल का यूज़ करके बैकटिक वाली अपने पैरामीटर को या आर्ग्यूमेंट को इस तरीके से यूज़ कर लिया है, ठीक। तो ये हमारा फंक्शन कीवर्ड था। दूसरा कौन सा तरीका है, एरो फंक्शन, जो कि लेट मतलब अभी रिसेंट ES जो है उसमें ही आया है। ES क्या होता है, एक्मा स्क्रिप्ट, तो उसी में ये आया है, ठीक। तो एक्मा स्क्रिप्ट मैं बता देता हूँ, मैंने ना बात छेड़ी दी है। तो ये JavaScript के स्टैंडर्ड्स हैं, यानी कि पूरे वर्ल्ड में एक ही तरीके की JavaScript रही है, वो चीज़ इंश्योर करती है। जैसे अपना IUPAC होता है उस तरीके से, ठीक। तो ये एरो फंक्शन क्या होता है, इसमें हम const, let इस तरीके से कीवर्ड को यूज़ करते हैं और वेरिएबल का नाम लिख देते हैं, ठीक। और बाद में वही आर्ग्यूमेंट इस तरीके से पास करते हैं, इक्वल टू फिर वैल्यू और फिर एक एरो बना देते हैं, इसलिए इसका नाम एरो फंक्शन है। और उसके बाद जो भी चीज़ ये करेगा उसको हम लिख देते हैं। तो हम इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं, ये मैंने थोड़ा इसको शॉर्ट में करने के लिए कर दिया था। ये क्या कर रहा है, इस तरीके से कर रहा है। तो यहाँ पे लिख दूंगा रिटर्न, तो ये क्या कर रहा है, एक स्ट्रिंग को रिटर्न कर रहा है। तो अब मैं क्या करा सकता हूँ यहाँ पे, अभी खुद तो कुछ कंसोल लॉग कर नहीं रहा था, जैसे तुम देख रहे हो यहाँ पे ये ऊपर वाला फंक्शन मेरा कुछ रिटर्न नहीं कर रहा, पर एक टास्क परफॉर्म कर दे रहा है, पर नीचे वाले में मैं रिटर्न कर रहा हूँ एक स्ट्रिंग। अब अगर मैं कंसोल लॉग करता हूँ से हाई टू और मैंने यहाँ पे पास कर दिया वेब, ठीक, तो यहाँ पे आएगा hi web from const keyword, ठीक। तो ये इस तरीके से हमारा काम चल गया। तो अब अगर मैं यहाँ पे कुछ पास नहीं करता तो देखो क्या आ रहा था, hi undefined from const keyword. क्यों? क्योंकि वो नेम मैंने इनिशियलाइज ही नहीं किया, सिंपल एज that. तो इससे तुम्हारा अनडिफाइंड का कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो गया होगा। तो इस तरीके से था। तो ये हमारा फंक्शन कीवर्ड था। तो ये समझ में आया। तो ये हमारा पूरा JavaScript का रिवीजन था, जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे वो मैंने कवर कर लिए। तो I hope अच्छे लगे होंगे। Thank you.